हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज मैं आपको अपने गुड़हल के प्लांट की केयर हम फरवरी में कैसे करें, क्योंकि फरवरी का महीना प्लांट की ग्रोथ के लिए बेस्ट पीरियड है और इस समय प्लांट की ग्रोथ की शुरुआत है, ये इनका ग्रोथ पीरियड चल रहा है। तो इस समय अपने प्लांट को नई कंपोस्ट देना और अपने प्लांट की मिट्टी चेंज करने के लिए काफ़ी अच्छा है। तो अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे मेरी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। तो ये देखिए, मैंने ले लिया है ये अपना गमला और आज मैं इस गमले की जितनी भी मिट्टी है उसे सब आधा निकाल लूँगी। करीब छः इंची तक मैं अपने गमले को खाली कर लूँगी। देखिए पूरे ये जड़ों ने पूरे गमले को कवर कर लिया है। अगर इसको हम ऐसे ही रहने देते तो ये प्लांट की ग्रोथ इतनी अच्छी नहीं होती, क्योंकि इसमें अब कोई भी स्पेस नहीं बचा था। पूरी ये इसकी रूट ने पूरा देखिए गमले को कवर कर लिया है। तो हम साइड में जिसकी जो भी इसकी जड़ें फैली हुई हैं उनको साइड से ऐसे निकाल लेंगे मिट्टी इसकी, तो ये गमला खाली हो जाएगा। इसको आप चाहें तो इस समय इसकी रिपोर्टिंग भी कर सकते हैं, परंतु मैंने अभी बरसात में ही इसका गमला पूरा खाली किया था तो ये मैं इसको रिपोर्ट नहीं करूँगी। कभी-कभी इस समय रिपोर्टिंग कभी-कभी कोई प्लांट सूख जाते हैं, जड़ें ज़्यादा कट गई तो सूखने का भी डर रहता है। तो ये मैं अब ऐसे इस ढंग से हर गमले को मैं आज करूँगी। तो ये इसकी करीब मैं छः से सात इंच मिट्टी निकाल रही हूँ और उसके बाद फिर नई मिट्टी इसमें भर बनाकर मैं डालूँगी। तो इसमें क्या होगा, प्लांट की ग्रोथ काफ़ी अच्छी हो जाएगी। तो देखिए कितनी इसने जड़ों ने पूरे गमले को कवर कर लिया है। तो ये काम अब फरवरी में आप कर सकते हैं। फरवरी और मार्च का पीरियड इस काम के लिए काफ़ी अच्छा है। तो इस समय हम जितने भी हमारे गर्मियों के फ्लावर प्लांट हैं उनकी मिट्टी इस ढंग से चेंज करें, जिससे प्लांट की ग्रोथ काफ़ी अच्छी होगी और पूरी गर्मियों भर ये फ्लावरिंग करेगा, क्योंकि प्लांट को इसमें नई मिट्टी और नई कंपोस्ट मिल जाएगी। तो देखिए प्लांट की हाइट भी काफ़ी है और इस समय जितनी इसकी पीली पत्तियां हैं और जो सूखी हुई ब्रांचें हैं उनको भी हम कट कर देंगे, जिससे फिर नई इसमें ये ब्रांचें निकलेंगी और नई ब्रांच निकलेगी तो इस अच्छी फ्लावरिंग होगी। गुड़हल को हमेशा नीचे से पूरा साफ़ कर दें, जिससे फंगस लगने का डर नहीं रहता है। तो ये देखिए मैंने जितनी नीचे इसकी पत्तियां थी सारी ही निकाल दी है और गमला मेरा पूरा खाली हो चुका है। देखिए इस ढंग से मैं जितने भी मेरे गमले हैं, ये देखिए, ये गमला भी पूरा जड़ों से कवर कर लिया है। तो जितने भी मेरे गुड़हल के प्लांट हैं, करीब बारह तेरह मेरे गुड़हल के गमले हैं तो मैं सारे ही आज इस तरह से मिट्टी खाली कर रही हूँ। तो आज का दिन गुड़हल के लिए समर्पित है। देखिए, पूरे गमले को इसने कवर कर लिया है। इस ढंग से हम फिर से मिट्टी तैयार करेंगे, जिसमें मैंने मिट्टी तैयार कर ली है पचास परसेंट गार्डन सॉइल और पचास परसेंट कंपोस्ट मिलाकर मिट्टी तैयार की है। और उसमें मिलाई है मैंने नीम की खली, जो कि फंगस इस प्लांट में न लगे। देखिए कितना मैंने गमला खाली कर लिया है, बस केवल बीज की जड़ें ही बची हुई है और सारी ही इस ढंग से करने से प्लांट को सूखने का खतरा नहीं रहता है। और ये देखिए मेरे काफ़ी पुराने गुड़हल के ये प्लांट हैं। देखिए इस ढंग से मैंने देखिए करीब छः इंच मिट्टी इनकी निकाल ली है। अब मैं इसमें ये मिट्टी मैंने तैयार की है और बिल्कुल वेल्डन मिट्टी तैयार की है। इसमें ये मैंने थोड़ी सी रेत भी मिलाई हुई है। तो ये मैं अब इस गमलों में भर दूँगी और उसके बाद फिर इसमें पानी दूँगी। तो गुड़हल के प्लांट को इस ढंग से आप रिपोर्ट करें और ये तरीका गुड़हल के प्लांट के लिए काफ़ी अच्छा रहता है। जितने भी आपके प्लांट हैं, फ्लावरिंग प्लांट हैं, आप उनको इस ढंग से खाली करके नई मिट्टी दे सकते हैं। इससे प्लांट की ग्रोथ काफ़ी अच्छी होगी, नई, नया आपको खाद मिल जाएगी पौधों को और न्यूट्रिशन फुल मिलेगा तो फ्लावरिंग भी अच्छी होगी। और फिर इसे आप ऐसी जगह पर रखें जहाँ पर धूप आती हो, क्योंकि गुड़हल के प्लांट को धूप की ज़्यादा आवश्यकता है जितने भी फ्लावर प्लांट हैं। तो आज पूरा दिन गुड़हल के लिए ही समर्पित है। इस ढंग से मैंने जितने भी मेरे गुड़हल के प्लांट हैं उनकी सबकी मिट्टी खाली कर ली है और अब एक एक करके मैं उनको भर रही हूँ। और देखिए मेरे वहाँ फ्लावरिंग हो रही है इस समय भी। देखिए ये काफ़ी पुराना प्लांट है मेरा और ये हाइब्रिड गुड़हल है। इसमें बहुत बड़े बड़े फ्लावर आते हैं, बहुत ही खूबसूरत दिखाई देते हैं ये। गुड़हल की कई कलर वैरायटियाँ होती हैं, बहुत खूबसूरत कलर होते हैं गुड़हल में, सिंगल पैटर्न और डबल पैटर्न, और ये डबल पैटर्न में है। और इनको आप इस समय इसकी कटिंग भी लगा सकते हैं। इस समय कटिंग के लिए भी काफ़ी बेस्ट पीरियड है और इस समय आप ये गुड़हल की कटिंग भी लगा सकते हैं। तो देखिए मैंने सारे ही गमले करीब लगभग खाली कर लिए हैं और मैंने सभी गमलों में मिट्टी भर ली है। और अब मैं आपको इसको बाद में दिखाऊंगी कि मेरा ये गुड़हल का जो प्लांट है वो कितनी ज़्यादा फ्लावरिंग कर रहा है। समय समय पर आप इस ढंग से कर सकते हैं और नई मिट्टी डाल सकते हैं और जो मिट्टी निकली है उसको आप सेफ रख दें और रेस्ट में रहेगी।
तो फिर से मिट्टी उसको तैयार कर सकते हैं। देखिए मैंने लगभग सारे ही गुड़हल के प्लांट जो हैं वो मिट्टी से भर दिए हैं, नई मिट्टी से। और ये देखिए मेरे वहाँ इस समय भी कितनी फ्लावरिंग हो रही है गुड़हल में, ये देखिए। तो फरवरी का महीना गुड़हल के प्लांट को रिपोर्टिंग के लिए काफ़ी अच्छा है और नई मिट्टी भरने के लिए। और गमले भी मेरे साफ़ सुथरे हो गए और अब पाँच छः महीने तक मुझे कोई भी ऐसी ज़रूरत नहीं है नई मिट्टी डालने की। अब हल्की सी गुड़ाई करके जिस समय फ्लावरिंग इसमें हो रही होगी तो हल्की गुड़ाई करके थोड़ी थोड़ी इसमें कंपोस्ट देते रहूँगी। मैं लिक्विड फर्टिलाइज़र ही इन प्लांट को देती हूँ। अब मिट्टी डालने की ज़रूरत नहीं है। अब लिक्विड फर्टिलाइज़र में इसको मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र देती हूँ नीम की खली के साथ। और नीम ऑयल का स्प्रे अब मैं करूँगी इसमें, क्योंकि जितने भी प्लांट हैं मैंने सब रिपोर्ट कर लिए हैं सारी मिट्टी खाली करके। तो अब मैं इसमें नीम ऑयल का स्प्रे कर दूँगी तो प्लांट मेरे सेफ़ हो जाएंगे। देखिए कितने खूबसूरत दिखाई दे रहे हैं और इस ढंग से हम इसकी केयर कर सकते हैं। Thank you.